Demonetisation सीरीज हम खास इस हफ्ते लेकर आए हैं आपके लिए, बता रहे हैं आपको कैसे आप कैशलेस जिंदगी जी सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर इज कैशलेस. इस पूरे हफ्ते इसी पर चर्चा करेंगे, आपको तरीके बताएंगे किस तरह से आप कैशलेस, आसान तरीके से कैशलेस पेमेंट्स कर सकते हैं। पूरे हफ्ते सोमवार से शुक्रवार इसी समय आप देखना ना भूलें Money Guru. और फिलहाल हमारे साथ आज के एक्सपर्ट बलवंत जैन मौजूद हैं, जो बता रहे हैं कि सात क्या लेसन्स ऐसे हैं जो हमने इस पूरे ही प्रकरण से सीखे हैं। अब तक पांच लेसन्स पर हमने बात की, लेकिन अब छठे लेसन की बात करते हैं। कैशलेस, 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 काफी चर्चा हो रही है बलवंत जी इस पर। कैशलेस मेडिक्लेम मेरे दिमाग में आ रहा है। आ, जैसे आमतौर पर किसी भी फाइनेंशियल एक्सपर्ट से आप बात करिए तो वो कहेगा कि आपकी सारे जब इमरजेंसी प्लानिंग हो गई, फंड आपने अलग कर लिए, तो कैशलेस मेडिक्लेम जरूरी है। एटलीस्ट इस पॉइंट ऑफ टाइम में भले ही कुछ रियायत है कि आप मेडिकल सर्विसेज के लिए ओल्ड करेंसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर लॉन्ग रन में समझे तो कैशलेस मेडिक्लेम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिन्होंने अब तक नहीं खरीदा हुआ मेडिक्लेम, उनके लिए आपकी सलाह क्या होगी?
देखिए पल्लवी, ऐसा है कि जो भी इमरजेंसी पेमेंट हो सकते हैं उसमें मेडिकल इमरजेंसी सबसे ऊपर है। मतलब मेडिकल इमरजेंसी में आपको अचानक से कितना पैसा ज़रूरत पड़ जाए वो ज़रूरी नहीं कि आपके बैंक अकाउंट में हो या आपके पास म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्टेड हो। तो आप जो भी हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसी खरीदते हैं, मोस्टली आजकल जो हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसीज है उसमें कैशलेस की ऑप्शन होती है। वो कैशलेस उनका जो हॉस्पिटल से नेटवर्क हॉस्पिटल है उनसे टाई अप होता है। अगर वो आप उस हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं जिनके साथ इंश्योरर का टाई अप है तो आपका जो एडमिशन के पहले ही आपको कैशलेस की परमिशन मिल जाती है, तो आपको हॉस्पिटल में कुछ भी पैसे का भुगतान नहीं करना पड़ता। परंतु अगर आपको सपोज इमरजेंसी में ऐसी हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ा जहां पे आपकी जो मेडिक्लेम पॉलिसी है वो कैशलेस के नेटवर्क में नहीं है, तो इसके लिए आपके पास में क्रेडिट कार्ड होना बहुत जरूरी है। क्रेडिट कार्ड दो धारी तलवार है, अगर आप उसको संभाल के नहीं यूज करेंगे तो आप डेट ट्रैप में आ सकते हैं। परंतु जैसे मेडिकल इमरजेंसी जैसी चीज है उसमें ये क्रेडिट कार्ड है वो बहुत हैंडी आ जाता है। तो आप जिनके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और अगर वो इनकम टैक्स के रिटर्न्स वगैरह फाइल करते हैं, कम से कम एक क्रेडिट कार्ड लेकर रखना चाहिए। वो भले ही वो उसको यूज नहीं करे, परंतु इमरजेंसी में जब भी जैसे मेडिकल इमरजेंसी आ गई जिसमें आपको दो, दो तीन लाख रुपए एक साथ कहीं भरना पड़ जाए, उतना बैलेंस आपके पास कैश में नहीं है और कहीं से आप तत्काल अरेंज नहीं कर सकते, तो ऐसे में ये क्रेडिट कार्ड है आपको हैंडी आ जाएगा।
राइट, यानी कि जिन्होंने अब तक मेडिक्लेम के बारे में नहीं सोचा, एटलीस्ट इस Demonetisation के बाद तो जरूर आपके दिमाग में आया होगा। लेकिन एक चीज़ और है मेरे दिमाग में बलवंत जी कि जितने भी छोटे शहर हैं वहाँ पर कार्ड तो खैर एक्सेप्ट होता ही होगा, तो खैर मेडिक्लेम तो एक अपने आप में इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो डेफिनेटली पोर्टफोलियो का हिस्सा होना भी चाहिए, लेकिन मेडिकल इमरजेंसी से निपटने के लिए और किन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए?
नहीं, मैंने जैसे बताया ना, मेडिकल इमरजेंसी से निपटने के लिए, मतलब इमरजेंसी नहीं, इमरजेंसी आए उसके पहले ही आपके पास में आपके जो फैमिली में जितने मेंबर है, एक दिन ओल्ड बच्चा है उसका भी और जो 80 साल पुराने बुजुर्ग है उनका सबका भी एडिक्वेट हेल्थ इंश्योरेंस जरूर होना चाहिए।
हम्म हम्म।
और आपको जो कवर लेना है वो पूरे India, थ्रू आउट India का कवर लेना चाहिए कि आपको कहीं कोई भी जगह पे एक मेडिकल इमरजेंसी आ जाए तो आपको हॉस्पिटलाइजेशन और उसका रिइंबर्समेंट की फैसिलिटी मिलनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और देखना चाहिए, मतलब जब आप जब ये इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं तो उनके जो नेटवर्क में कैशलेस के नेटवर्क में कौन-कौन से हॉस्पिटल है और आप जहाँ रहते हैं उसके बगल में अगर कोई हॉस्पिटल है और अगर प्रीमियम में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है और डिजीज जो कवर होती है उसमें भी बहुत ज़्यादा एक्सक्लूजन्स वगैरह नहीं है, तो आपको वो पॉलिसी प्रेफरेबली खरीदनी चाहिए।
हम्म। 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 जी।
और जैसे मैंने बताया कि आपके पास क्रेडिट कार्ड तो होना ही चाहिए, परंतु मैं राइडर और दूंगा उसके ऊपर कि आप अपने क्रेडिट कार्ड को बहुत स्पेयरिंगली यूज कर रहे हैं, एकदम इमरजेंसी के लिए यूज करें।
हम्म। हम्म। राइट।
बाकी आप अब डेबिट कार्ड कैरी करें और डेबिट कार्ड यूज करने का फायदा है कि आपके पास जितना पैसा है उतना ही स्पेंड होता है, ओवर स्पेंडिंग के चांस नहीं है। तो क्रेडिट कार्ड स्पेयरिंगली यूज करिए और डेबिट कार्ड भी रखिए आप।
हम्म। बहुत सारा कैश रख के वैसे भी कई लोगों ने चांस लिया और खासतौर पर जिनके पास ब्लैक मनी था और उनको शायद ये भी रियलाइज हुआ हो कि सरकार एक आइडिया स्कीम लाई भी थी, जिन्होंने वहां पर फायदा उठा लिया तो वो इस बड़ी पेनल्टी से बच गए। लेकिन सेवेंथ लेसन और सबसे इंपॉर्टेंट लेसन कि अब फ्यूचर कैशलेस ही होगा, यानी कि क्योंकि सरकार का भी लगातार फोकस है और कई ऐसे एप्लीकेशंस आ रही हैं आ, कुछ समय से, खासतौर पर सर्विस क्लास तो ऑलरेडी भी इसका इस्तेमाल करता है, लेकिन जिन्होंने अब तक इसका इस्तेमाल नहीं किया है, मोबाइल वॉलेट्स की शुरुआत कई कंपनियां कर चुकी है और एट दिस पॉइंट तो कई कंपनियां रिवॉर्ड पॉइंट्स भी दे रही हैं और ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही हैं। क्विकली अगर आपसे चाहेंगे कि जिन लोगों ने अब तक कैशलेस शुरुआत नहीं की है उनके लिए क्या मैसेज होगा आपकी तरफ से?
देखिए पल्लवी, जैसे आप बता रही थी कि आपको सब्जी खरीदनी है उसके लिए आपको कैश की जरूरत पड़ती है, ऐसा कतई नहीं है।
हम्म।
आप ऑनलाइन परचेजेज अगर करते हैं, जैसे हम लोग बिग बास्केट से परचेजेज ऑनलाइन परचेज करते हैं, तो वहां पे आपको जितनी सब्जी खरीदनी है वो सब्जी भी आप खरीद सकते हैं।
हम्म।
मतलब आपके डे टू डे रिक्वायरमेंट की आइटम जो आप किराना स्टोर से खरीदते हैं वो सब आप बिग बास्केट से ऑनलाइन खरीद सकते हैं। और उसमें ऐसा है, मंगलवार को जैसे उनका आईसीआईसीआई बैंक के साथ टाई अप है, अगर आप मंगलवार को बिग बास्केट से खरीदी करते हैं पंद्रह सौ रुपये तो उस पर आपको पच्चीस परसेंट डिस्काउंट मिल जाता है, जो डिस्काउंट आपको और कहीं अगर आप कैश टेंडर करेंगे तो कहीं पे भी नहीं मिल सकता।
जी। हम्म, हम्म, जी। जी।
तो आप अपना परचेजेस प्लान कर सकते हैं और ये जो डिस्काउंट वगैरह।
जी, यानी कुछ खर्चे तो अनअवॉइडेबल है जहां पर कैश की जरूरत पड़ती है, लेकिन अगर आप उस तबके के जो ऑनलाइन मैनेज कर सकते हैं तो आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ एक्सपर्ट ने बताए कि आप ऑनलाइन फल सब्जियों की खरीदारी भी कर सकते हैं ऑनलाइन शॉपिंग के अलावा।
चलिए खैर, आज सेवन लेसन हमने सीखे, लेकिन इस पूरे हफ़्ते Demonetisation पर हमारा फोकस रहेगा, कैसे, क्या वेज हैं उसे टैकल करने के, कैसे कैशलेस ज़िंदगी का मज़ा आप ले सकते हैं। फ़िलहाल बलवंत जी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया कीमती समय देने के लिए और इस पर चर्चा करने के लिए।